ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, मच्छर अगर ज़्यादा आ रहे हैं तो एक तेज पत्ता जला दें, इससे सारे मच्छर भाग जाएँगे। नंबर दो, मुलायम रोटी बनाने के लिए आटा, दूध और तेल मिलाकर आटा गूंधें, एकदम सॉफ्ट रोटियाँ बनेंगी। नंबर तेरह, कुकर में दाल अगर बाहर आ रही है तो उसमें एक चम्मच घी या तेल मिला लें, इससे दाल उबलकर बाहर नहीं आएगी। नंबर चार, जो लोग गाय के दूध में घी मिलाकर रात को सोने से पहले सेवन करते हैं उन्हें नींद अच्छी आती है। नंबर पाँच, चावल बनाते समय उसमें चुटकी भर हींग मिला दें, इससे चावल का स्वाद अच्छा आता है। नंबर छः, चाय को कभी भी खाली पेट नहीं पीना चाहिए, लीवर में असर पड़ता है। नंबर सात, फ्रीज में रखा हुआ खाना ज़्यादा दिन तक का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि पेट की परेशानी हो सकती है। नंबर आठ, पानी को साफ करने के लिए दो तीन मिनट के लिए फिटकरी मिला दें, पानी साफ हो जाता है। नंबर नौ, दही केला एक साथ सेवन कभी ना करें, यह नुकसानदायक हो सकता है। नंबर दस, हो सके तो रात का खाना टाइम से खा लेना चाहिए, ज़्यादा देर रात को खाना नहीं खाना चाहिए। नंबर ग्यारह, चिकनी चीज़ खाने के बाद ठंडा पानी ना पिएं, गुनगुना पानी पी सकते हैं। नंबर बारह, हो सके तो हफ्ते में एक बार नारियल पानी ज़रूर पिएं, इससे शरीर गोरा होता है। नंबर तेरह, मछली के साथ दूध से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर चौदह, पालक से बनी चीज़ खाने से दिमाग तेज होता है और आंखों की रोशनी भी तेज होती है। नंबर पंद्रह, एलोवेरा में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा साफ हो जाता है। नंबर सोलह, हाथों के अंगूठे की तेल से मालिश करने से आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर सत्रह, अगर आप मसूर की दाल का सेवन करते हैं तो आपको खून की कमी नहीं होगी। नंबर अठारह, कच्चा लहसुन खाने से खून पतला होता है, शरीर में ताज़ा खून पैदा होता है। नंबर उन्नीस, प्याज के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से उल्टी आना बंद हो जाती है। नंबर बीस, अगर आपके हद से ज़्यादा बाल झड़ते हैं तो रोज़ाना सौंफ का सेवन करें, बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। नंबर इक्कीस, दूध के साथ बासी रोटी खाने से शुगर लेवल कंट्रोल रहता है और चिपके हुए गाल भी बाहर आ जाते हैं। नंबर बाईस, बासी रोटी खाने से दिमाग तेज होता है। नंबर तेईस, हींग को थोड़ा गर्म करके कीड़ा लगे हुए दांत के बीच में रखें, इससे दांत का कीड़ा मर जाता है। नंबर चौबीस, प्याज का रस मस्सों में लगाने से मस्सों के छोटे-छोटे टुकड़े होकर गिर जाते हैं। नंबर पच्चीस, घुटनों के बल ज़्यादा देर तक बैठने या ज़्यादा देर तक कुछ काम करने से घुटने खराब हो जाते हैं। नंबर छब्बीस, अदरक और अजवाइन का सेवन करें, इससे पेट की परेशानियां ठीक हो जाती हैं। नंबर सत्ताईस, ज़्यादा चाय पीने से आंखों की रोशनी कमज़ोर हो जाती है। नंबर अट्ठाईस, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आप हरी चाय का सेवन करें। नंबर उनतीस, कच्ची रोटी और कच्चे फल खाने से दिमाग कमज़ोर हो सकता है। नंबर तीस, अगर आपको पीले रंग का पेशाब हो रहा है तो आप अंदरूनी तौर से स्वस्थ नहीं हैं या फिर पानी कम पी रहे हैं। नंबर इकतीस, अगर आपका टेंशन के कारण सर भारी हो रहा हो, चॉकलेट या गुड़ खा लें। नंबर बत्तीस, केले के छिलकों को कभी भी फेंकना नहीं चाहिए, इसे अपने चेहरे पर लगा लें, इससे रंग साफ होता है और चेहरे पर निखार आता है। नंबर तैंतीस, गाजर का सेवन बहुत फायदेमंद होता है, इसे चाहे मुरब्बा या इसका चाहे मुरब्बा खाएं या फिर कच्ची गाजर भी खा सकते हैं। नंबर चौंतीस, पैरों के तलवे में विक्स लगाने से सीने का कफ ठीक हो जाता है और सर्दी जुकाम भी नहीं होता है। नंबर पैंतीस, रोटी या पराठे में घी लगाकर खाने से वजन बढ़ता है और ताकत भी मिलती है। नंबर छत्तीस, पुदीने के साथ मिश्री का सेवन करने से औरतों को पीरियड संबंधी परेशानियां नहीं होती हैं। नंबर सैंतीस, भीगे हुए बादाम का छिलका उतार के खाया करो। नंबर अड़तीस, ज़्यादा नमक खाने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है, इसलिए कभी भी सब्जी में ऊपर से नमक ना डालें। नंबर उनतालीस, हम रोजाना भुने हुए चने खाने से शरीर में ताकत मिलती है। नंबर चालीस, सेब खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, गले में दिक्कत हो सकती है। नंबर इकतालीस, आंवले का मुरब्बा खाने से शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होती है। नंबर बयालीस, जो लोग मिट्टी के बर्तन का इस्तेमाल करते हैं वह कभी बीमार नहीं होते हैं क्योंकि उसे मिनरल्स मिलता है। नंबर तैंतालीस, सुबह सुबह हरी घास में टहलने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर चवालीस, अगर बदहजमी से बचना चाहते हैं तो खाने को धीरे धीरे चबा कर खाएं। नंबर पैंतालीस, आलू बुखारे का सेवन करने से चेहरे पर चमक आती है। नंबर छियालीस, पान के पत्ते को सूजन वाली जगह पर लगाने से सूजन कम हो जाती है। नंबर सैंतालीस, ज़्यादा गुस्सा करने से दिल कमज़ोर हो सकता है। नंबर अड़तालीस, फटे होठों पर थोड़ा सा घी लगा लें, ऐसा करने से होठ मुलायम हो जाते हैं। नंबर उनचास, अदरक वाला पानी पीने से शरीर में खून गाढ़ा नहीं होता है। नंबर पचास, दूध में एक चम्मच घी डालकर पीने से शरीर में ताकत आती है। इस वीडियो में बताई गई सभी जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर यह नियम अपनाएं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।